नमस्कार, एडूकेशन आपके द्वार चेनल में आपका स्वागत है आज हम जार्खन का इत्यास से सम्मंधित कुछ प्रस्णों का उत्तर जानेंगे जो विशेश कर जार्खन राज के नामकरन से सम्मंधित है तो चलिए शुरू करते हैं नमबर एक जार्खन का साब्दिक अर्थ क्या है इसका सही उत्तर है बन पर्देश जंगल जार के दिखता के कारण से इस पर्देश को जार्खन नाम दिया गया बढ़ते हैं अगले प्रस्न की ओर जार्खन छेत्र का सर्पर्थाम उल्लेक कहां मिलता है इसका सही उत्तर है इत्रे ब्रहमन में जार्खन छेत्र का उल्लेक किस नाम से मिलता है इसका सही उत्तर है बढ़ते हैं अगले प्रस्न की ओर बायू पुरान में जार्खन को किस नाम से सम्वधित किया गया है इसका सही उत्तर है मुरंड बढ़ते हैं अगले प्रस्न की ओर बिश्नू पुरान में जार्खन को क्या कहा गया है इसका सही उत्तर है मुंड बढ़ते हैं अगले प्रस्न की ओर महा भारत के दिगविजे पर्व में जहारखन छेत्र की चर्चा किस नाम से मिलती है इसका सही उत्तर है उन्रीक देश बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और टोलमी द्वारा जहारखन को किस सब्द से सम्भोधित किया गया है इसका सही उत्तर है मुंडल बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और फाहियान द्वारा जहारखन की चर्चा किस नाम से किया गया है तो इसका सही उत्तर है कुकुट लाड बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और जहारखन के लिए किस सब्द का परियोग किया गया है इसका सही उत्तर है कीलो ना सूफा लाना बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और मलिक मुहमद जाइसी के किस ग्रंथ में जहारखन सब्द का उलेख मिलता है तो इसका सही उत्तर है पदमावत में बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और जहारखन सब्द का सरवपर्थम उलेख कब किया गया जहारखन सब्द का उलेख सरवपर्थम कब किया गया तो इसका सही उत्तर है तैरवी सताबदी में बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और मुंगल काल में जहारखन को किस नाम से जाना जाता था इसका सही उत्तर है खुकरा या कुकरा परदेश बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और अब्दूल फजल क्रित अखबर नामा में किस छेत्र को जहारखन कहा गया है इसका सही उत्तर है छोटा नागपूर छेत्र को बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और आइने एकबरी में जहारखन को क्या कहा गया है इसका सही उत्तर है कुकरा तथा खंकारा बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और समुद्र गुप्त के परियाक परसस्ती में जहारखन को किस नाम से सम्भूधित किया गया है इसका सही उत्तर है मुरुंड मुरुंड बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और भागवत पुरान में जहारखन को क्या कहा गया है इसका सही उत्तर है कुककट परदेश बढ़ते हैं अगले प्रश्न की और किसके दोहे में जहारखन सब्द का उलेख मिलता है तो इसका सही उत्तर है कबीरधास के उनका दोहा इस प्रकार था कबसे छोड़ी मतुरा नगरी कबसे छोड़ी कासी जहारखन में आई बिराजे बिरदावन के वासी इसी में जहारखन सब्द का उलेख मिलता है आसा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा आपको इस परकार के और वीडियो देखना है तो मेरे चैनल से जुड़े रहे मैं इस परकार के वीडियो आगे भी लाता रहूँगा और जैदि वीडियो आपको पसंद आ रहे हो तो मेरे चैनल को लाइक करे सस्क्राइब करे सेर करे, कमेंट करे वीडियो पुरा देखने के लिए बहुत बहुत धेन्यवाद